नमस्कार, मैं सुशीला, Goa maa ki Rasoi में स्वागत है। आज Goa maa ki Rasoi में हरी धनिया की खट्टा मीठा तीखा चटनी बन रहा है। बनाने का विधि बताती हूँ। हरा धनिया लेना है, एक कढ़ाई में डालना है, बर्तन में डालना है। मैंने एक बंच धनी, हरा धनिया लिया है। धनिया चटनी को ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं चाहिए। इमली, हरी मिर्ची, नमक और गुड़, बस उतना से होता है। पहले इमली डाल रही हूँ, हरी मिर्च डाल रही हूँ। आपके स्वाद अनुसार हरी मिर्च ले सकते हैं। मैंने यहाँ पाँच हरी मिर्च लिया है। तीखा है तो थोड़ा कम डालना पड़ता है हरी मिर्च। गुड़ मैंने लिया है, मैंने गुड़ पतला गुड़ ही लिया है। आप सादा गुड़ भी ले सकते हैं, थोड़ा गुड़ ज़्यादा डालना पड़ता है। धनिया के पत्ते थोड़ा, इसलिए गुड़ थोड़ा ज़्यादा डालना पड़ता है। मैंने यहाँ पतला गुड़ दो चम्मच डाला है। एक एक बार तीन चार चम्मच तक जाता है। नमक डाल रही हूँ, आपके स्वाद अनुसार नमक डालिए। पानी डालना है, पानी डाल रही हूँ। पतला गुड़ बनाने का एक वीडियो बनाया है मैंने, ने वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। गैस स्टोव के ऊपर उबालने को रखना है। हरी धनिया मिर्च अच्छे से पकना चाहिए। चटनी फ्रिज में कितना दिन भी रखकर खा सकते हैं हम। अच्छे से उबल रहा है, अभी उबल कर बनकर रेडी हुआ है। ठंडा होने के बाद पीसना पड़ता है। बहुत जल्दी बन जाता है, स्वादिष्ट बन जाता है। अभी मिक्सी जार में मिक्स, मिक्सी में पीस रही हूँ हरी धनिया का चटनी।
चटनी पीस कर रेडी हुआ है। कितना सॉफ्ट हुआ है, कितना अच्छा हुआ है। दोबारा चटनी टेस्ट करके नमक और गुड़ कम पड़े तो डाल सकते हैं आप। एक बोल में चटनी निकाल रही हूँ। ये चटनी Cutlet, pakoda, भेल में खाने के लिए अच्छा लगता है। हरी धनिया की चटनी बनकर रेडी हुआ है। आप भी ज़रूर घर में ट्राई कीजिए, बनाइए, बहुत स्वादिष्ट लगता है। ये वीडियो देखने के लिए Goa maa ki Rasoi की तरफ से नमस्कार, धन्यवाद।